हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। दोस्तों इस वीडियो में हम आप सबको nyay nigman यानी कि syllogism के विषय में विस्तार पूर्वक बताने वाले हैं। सबसे पहले हम इसका कंसेप्ट बताएंगे और उसके बाद में क्वेश्चन को भी सॉल्व करने के लिए आपको सिखाएंगे। तो देखिए किस प्रकार का क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछा जाता है। जैसे कि क्वेश्चन में लिखा रहेगा कथन, और यह कथन दो हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, और उसके नीचे लिखा रहता है निष्कर्ष। क्या लिखा रहता है? निष्कर्ष। अब निष्कर्ष जो लिखा गया है वो कथन को फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये आपको पहचानना है। जैसे कि यहां पर लिखा गया है कि सभी पेंसिल पेन है, और सेकंड कथन में लिखा गया है कि सभी पेन रबड़ है, और फिर निष्कर्ष निकाला गया है इस कथन के आधार पर और बोला गया है कि सभी रबड़ पेन है या फिर सभी पेन पेंसिल है। तो आपको इस ऑप्शन में सेलेक्ट करना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। यहां पर पहला नंबर ऑप्शन में लिखा गया है केवल निष्कर्ष वन सही है। अगर ये वाला केवल सही है तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, या फिर केवल निष्कर्ष दो सही है, या फिर निष्कर्ष वन और दो दोनों सही है। सही है कहने का मतलब कि ये जो निष्कर्ष है इस कथन को फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है, या फिर इनमें से कोई नहीं है। तो इस तरह से सवाल पूछे जाते हैं। ऐसे सवाल को आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप सॉल्व कर देंगे, ये मेरा वादा है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा, इसमें लगभग चार पांच प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको समझना पड़ेगा। और इस वीडियो में हम आपको वेन डायग्राम की मदद से बताएंगे। वेन डायग्राम, आप कहेंगे कि भाई वेन डायग्राम क्या होता है, जो इलेवन क्लास पढ़े होंगे साइंस लेकर वो सही से जानते होंगे कि वेन डायग्राम क्या है, क्योंकि उसमें बहुत पढ़ना है। देखिए केस वन में क्या बोला गया है कि सभी पेन पेंसिल है, सभी पेन पेंसिल है। अगर सभी शब्द आया, क्या चीज बोले, अगर सभी शब्द आया तो समझ लीजिए कि जो चीज भी सभी रहेगा वो दूसरा चीज के अंदर में रहेगा। सपोज कीजिए ये है पेंसिल का वेन डायग्राम। क्या है? पेंसिल का वेन डायग्राम। तो यहां पर बोला जा रहा है कि सभी पेन पेंसिल है, यानी इसके अंदर में क्या होगा? पेन होगा। ये वाला क्या होगा? पेन होगा। और ये वाला पूरा क्या होगा? पेंसिल होगा। इस तरह से वेन डायग्राम बनेगा। आपको धीरे धीरे क्लियर हो जाएगा। आपको थोड़ा सा कठिन लग रहा होगा कि नहीं समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं। देखिए केस टू में देखिए लिखा गया है कुछ पेन पेंसिल है। क्या बोला गया है? कुछ पेन पेंसिल है। तो यहां पर करना क्या है, कुछ पेन का बात किया जा रहा है, कुछ ही पेन पेंसिल है। तो सपोज कीजिए ये है पेंसिल का वेन डायग्राम। क्या है ये? पेंसिल का वेन डायग्राम है। अब यहां पर बोला जा रहा है कुछ पेन पेंसिल है, तो समझिए कि यहां पर पेन है, क्या है? पेन है। तो यहां पर जो ओवरलैप हो रहा है आपको यह बताएगा कि यहां पर जो कुछ पेन है वो क्या है? पेंसिल है। या फिर इसको इस तरह से भी बोला जा सकता है कि कुछ पेंसिल पेन है। यहां पर जो ओवरलैप कर रहा है ये दोनों तरफ से ओवरलैप कर रहा है, पेंसिल के तरफ से भी ओवरलैप कर रहा है और पेन के तरफ से। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ पेन पेंसिल है और कुछ पेंसिल पेन है। इस तरह से आप समझ सकते हैं, क्लियर हो जाएगा। और यहां पर क्या बोला बोला गया था, सभी पेन पेंसिल है, यानी जितना भी पेन है सब पेंसिल के अंदर आएगा। चलिए केस नंबर थ्री लिखा रहता है कि कोई पेन पेंसिल नहीं है। देखिए ये सब हम इसलिए बता रहे हैं जिसमें आप क्वेश्चन बनाएंगे उस समय वेन डायग्राम के मदद से आप निष्कर्ष को सही ढंग से पहचान पाएंगे कि वो सही है या गलत है। इसलिए इस चीज को आपको पहले समझना होगा। तो क्या लिखा गया केस नंबर थ्री में? लिखा गया कोई पेन पेंसिल नहीं है, कोई भी पेन पेंसिल नहीं है, राइट। जैसे कि सपोज कीजिए यहां पर हम वेन डायग्राम बनाते हैं पेन का और ये बनाते हैं पेंसिल का। कोई पेन पेंसिल है यहां पर नहीं है, या फिर कोई पेंसिल पेन है नहीं है, ओवरलैप कर ही नहीं रहा है। अगर ओवरलैप करता इस तरह से तब फिर इंटरचेंजिंग कुछ कुछ हो सकता था कि यानी कि कुछ पेन पेंसिल है या फिर कुछ पेंसिल पेन है, लेकिन यहां पर जरा सा भी ओवरलैप नहीं कर रहा है। और यहां किस लिए नहीं कर रहा है, इस कंडीशन के आधार पर बोला गया है कि कोई पेन पेंसिल नहीं है। जब नहीं है तो ओवरलैप जरा सा भी नहीं करेगा। देखिए केस नंबर फोर में लिखा गया है कुछ पेन पेंसिल है लेकिन किताब नहीं है। बोला जा रहा है कुछ pen, some pens are pencils but किताब नहीं है, यानी बट आर नॉट बुक, यानी कि कुछ पेन पेंसिल है। सबसे पहले आपको बनाना पड़ेगा क्या चीज का, पेंसिल का। चलिए पेंसिल का बना दिए। अब यहां पर कुछ पेन पेंसिल है तो यहां पर ये वाला बन जाएगा पेन, क्योंकि यहां पर ये पूरा पेन का है समूह, तो कुछ पेन पेंसिल है इसीलिए ओवरलैप तो कर, करेगा ही करेगा, है कि नहीं। बोला जा रहा है आगे कि लेकिन किताब नहीं है। जब किताब नहीं है तो किताब क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। तो इस तरह से वेन डायग्राम बनाया जाता है। खैर क्वेश्चन बताएंगे आपको, उस समय भी धीरे धीरे सिखाते चलेंगे। इतना समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं समझ में आया तो क्वेश्चन बनाएंगे, उस समय भी आपको समझ में आएगा। जैसे कि जो हम क्वेश्चन आपको दिखाए थे उसी क्वेश्चन को सबसे पहले सॉल्व करते हैं। बोला गया है कि सभी पेंसिल पेन है। ये जो कथन होता है, कथन हंड्रेड परसेंट क्या होता है, ट्रू होता है, सत्य होता है। हंड्रेड परसेंट आपको मान के चलना है कि सत्य है, यहां पर लिखा गया है तो कथन दिया गया है तो। हालांकि सभी पेंसिल पेन तो नहीं होता है, ये हम लोग जानते हैं, लेकिन यहां पर कथन के तौर पर कहा गया है तो हम लोग को मान लेना है कि वो हंड्रेड परसेंट क्या है, ट्रू है, और कथन हमेशा सत्य होता है। चलिए बोला गया है कि सभी पेंसिल पेन है, यानी कि ये समझिए पेन है, क्या है? पूरा पेन है, और इसके अंदर में क्या रहेगा? पेंसिल। क्या रहेगा? पेंसिल रहेगा। अब ये कथन का ये पहला सेंटेंस था। अब दूसरा सेंटेंस देखिए, लिखा गया है कि सभी पेन रबड़ है, यानी जितना भी पेन है सब क्या है? रबड़ है। यानी रबड़ वाला जो ग्राफ होगा, रबड़ वाला जो सर्कल होगा वो सबसे बड़ा होगा। रबड़ के अंदर ही पेन आ रहा है और पेंसिल आ रहा है। फिर से समझिए, लिखा गया था कि सभी पेंसिल पेन है, यानी इस पेन के अंदर में सब क्या आ जाएगा? पेंसिल आ जाएगा, क्योंकि सब पेंसिल पेन है। और आगे बोला गया था कि सभी पेन रबड़ है, यानी जितना भी पेन है वो क्या है? रबड़ है। अब निष्कर्ष निकाला गया है कि सभी रबड़ पेन है। देखिए रबड़ तो ये पूरा है, पूरा, तो बताइए सभी रबड़ पेन है? नो, सभी रबड़ पेन नहीं है। कुछ रबड़ पेन है लेकिन सभी रबड़ पेन नहीं। देखिए तो इधर वाला जो बच रहा है ये पेन है क्या? नहीं, पेन तो इस सर्कल के अंदर में है, है कि नहीं? तो सभी रबड़ पेन नहीं है, यानी कि निष्कर्ष वन जो है वो क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। अब देखिए दूसरा निष्कर्ष लिखा गया है कि सभी पेन पेंसिल है, सभी पेन पेंसिल है, ये भी क्या है? गलत है। आप कहेंगे क्यों? यहां पर देखिए सभी पेन पेंसिल नहीं हो सकता है, कुछ पेन पेंसिल हो सकता है या फिर सभी पेंसिल पेन हो सकता है। एकदम सुनना ध्यान से है, अगर आप सुनने में थोड़ा सा मिस्टेक करते तो फिर समझ में नहीं आएगा, ध्यान से सुनते चलिए। बोला गया है कि सभी पेन पेंसिल है, तो सभी पेन पेंसिल नहीं है रे भाई, कुछ ही पेन पेंसिल है, ठीक है। तो निष्कर्ष दो भी गलत हो जाएगा, यानी केवल निष्कर्ष वन सही है, ये भी नहीं होगा ऑप्शन में, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर डी क्या होगा? करेक्ट होगा, ठीक है। कोई भी सही नहीं है, इनमें से कोई नहीं ऑप्शन सही होगा, ठीक है। चलिए अब आगे का क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अब यहां पर कथन दिया गया है और ये क्या है? निष्कर्ष है। कथन क्या रहता है? सौ परसेंट ट्रू होता है, चाहे हमें वो लगे या ना लगे, लेकिन लिखा गया तो सत्य होगा ही होगा। लिखा गया है कुछ पक्षियां हाथी हैं, कुछ पक्षियां क्या हैं? हाथी हैं। तो समझिए यहां पर ये है हाथी, क्या है? हाथी। अब कुछ पक्षियां हाथी हैं, मतलब कि यहाँ पर ये पक्षी बन जाएगा, ये क्या हो जाएगा? पक्षी हो जाएगा। तो देखिए ये पक्षी का समूह है जो हाथी वाला समूह में क्या कर रहा है? ओवरलैप कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ पक्षी क्या हैं? हाथी हैं, या फिर कुछ हाथी क्या हैं? पक्षी हैं। अब देखिए आगे लिखा गया है कुछ हाथी पत्थर है। अब कुछ हाथी क्या है? पत्थर है। कुछ हाथी क्या है? पत्थर है, पत्थर। चलिए यहां पर ओवरलैप कर रहा है, कुछ हाथी क्या है? पत्थर है, बना दिए। अब देखिए निष्कर्ष में क्या लिखा गया है, बोला गया है कुछ पत्थर पक्षियां हैं। हम्म, कुछ पत्थर पक्षियां नहीं हैं, तो क्या हो जाएगा यहां पर? अब आगे बोला गया है ये वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब देखिए दूसरा नंबर लिखा गया है कुछ हाथी पक्षियां हैं, मतलब कि कुछ हाथी पक्षियां हैं, हाँ बिल्कुल है, इसीलिए ये जो दूसरा जो निष्कर्ष है वो सही होगा और पहला क्या होगा, गलत होगा। तो ऑप्शन दिया रहता कि निष्कर्ष वन सही है कि निष्कर्ष दो सही है कि निष्कर्ष वन दो दोनों सही है या फिर इनमें से कोई नहीं सही है, तो क्या हो जाएगा, निष्कर्ष दो सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आगे का क्वेश्चन देखते हैं, धीरे धीरे क्लियर हो जाएगा, चिंता करने की बात नहीं है। देखिए और एक इंटरेस्टिंग सवाल लिखा गया है, सभी मुर्गियां मुर्गे हैं, सभी मुर्गियां मुर्गे हैं, यानी मुर्गे वाला बनेगा बड़ा वृत्त, ये है क्या चीज, मुर्गे, मुर्गे है, और सभी मुर्गियां क्या है, मुर्गे हैं, यानी कि इसके अंदर क्या रहे, क्या रहेगा, मुर्गियां रहेगा, मुर्गियां, यानी सभी मुर्गियां मुर्गे हैं। और आगे लिखा गया है कोई भी मुर्गा काला नहीं है, यानी कोई भी मुर्गा काला नहीं है, मतलब कि इससे कोई रिलेशन नहीं है, काला का यहाँ पर मुर्गा या मुर्गी के साथ रिलेशन नहीं है, तो काला इधर अलग से बन जाएगा, है कि नहीं। अब देखिए निष्कर्ष में क्या लिखा गया है, लिखा गया है सभी मुर्गे मुर्गियां हैं, सभी मुर्गे मुर्गियां हैं, नहीं, अरे भाई कुछ मुर्गे मुर्गियां हो सकती है या फिर सभी मुर्गियां मुर्गे हो सकते हैं, लेकिन सभी मुर्गे मुर्गियां नहीं हो सकती है, इसीलिए ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। चलिए अब देखिए यहां पर निष्कर्ष दो बोला गया है कोई भी मुर्गी काली नहीं है। अब बताइए काला तो अलग है, इससे कोई रिलेशन तो इसका है नहीं, और यहां बोला गया है कोई भी मुर्गी काली नहीं है, तो बात सही है, कोई भी काला नहीं होगा, क्योंकि जान रहे हैं कि सभी मुर्गियां मुर्गे हैं, और ये भी हम जान गए कि मुर्गे काले नहीं हैं। जब नहीं है इसका मतलब कोई भी मुर्गी मुर्गी जो है काली नहीं है, यानी कि ऑप्शन ये जो निष्कर्ष दो है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। फिर जो ऑप्शन में दिया रहेगा निष्कर्ष दो सही है, उस पर टिक लगा दीजिएगा, है कि नहीं, वही सही होगा। चलिए आगे का क्वेश्चन देखते हैं। देखिए कथन में लिखा गया है सभी ट्रक मक्खियां हैं, सभी ट्रक मक्खियां हैं, यानी कि मक्खी वाला पहले बनेगा वृत्त, ये क्या है, मक्खी का वृत्त है। अब बोला गया है सभी ट्रक, अब इसके अंदर क्या होगा, ट्रक होगा, सभी ट्रक मक्खी है। अब लिखा गया कुछ स्कूटर मक्खियां हैं, कुछ स्कूटर मक्खियां हैं, यानी कि इसके साथ रिलेशन रखेगा, ये क्या हो जाएगा, स्कूटर हो जाएगा, यानी कि कुछ स्कूटर क्या हैं, मक्खियां हैं। तो आपको यहां पर निष्कर्ष दिया गया है, बोला गया है सभी ट्रक स्कूटर है। बताइए सभी ट्रक जो है स्कूटर है? नहीं, सभी ट्रक स्कूटर कैसे हो सकता है, इसके अंदर में है, ये बाहर में है, है कि नहीं। अब देखिए ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब देखिए दूसरा नंबर लिखा गया है कुछ स्कूटर मक्खियां नहीं है, यानी कुछ स्कूटर मक्खियां नहीं है, गलत हैं, कुछ स्कूटर मक्खियां जरूर हैं। यहां पर तो बोल दिया गया है कुछ स्कूटर मक्खियां हैं और यहां पर लिखा गया कुछ स्कूटर मक्खियां नहीं हैं, गलत। ये भी क्या हो जाएगा? गलत, मक्खियां हैं। तो दोनों ऑप्शन, दोनों निष्कर्ष क्या हो जाएंगे? गलत हो जाएंगे। चलिए आगे का क्वेश्चन देखते हैं। आगे लिखा गया है कथन में कि सभी ट्रक उड़ते हैं। सभी ट्रक क्या करते हैं? उड़ते हैं। तो ये क्या हो जाएगा? उड़ने वाला क्या हो जाएगा? उड़ने वाला डायग्राम हो जाएगा, वृत्त हो जाएगा। अब सभी ट्रक उड़ते हैं तो यहाँ क्या लिखेंगे? ट्रक लिखेंगे। सभी ट्रक उड़ते हैं, ट्रक को अंदर में रखेंगे। अगर सभी का बात हो तो वो बीच में रहेगा, अंदर में रहेगा। अब आगे लिखा गया है कुछ स्कूटर उड़ते हैं, कुछ स्कूटर उड़ते हैं। ये क्या है? स्कूटर है। जब उड़ते हैं तो उड़, उड़ने वाला के साथ कुछ रिलेशन रखेगा, है कि नहीं? ओवरलैप करेगा, तो ओवरलैप कर दिया। अब दिया गया है निष्कर्ष, लिखा गया है कि सभी ट्रक स्कूटर हैं, सभी ट्रक स्कूटर हैं। ये भी गलत, बिल्कुल गलत है कि नहीं? इस वीडियो में हम आपको बता दे रहे हैं ये टाइप वन का क्वेश्चन है, ज़्यादा हार्ड हार्ड क्वेश्चन नहीं है। एक और वीडियो इस पर हम लेकर के आएंगे जिसमें हम हार्ड हार्ड क्वेश्चन को भी बनाने के लिए सिखाएंगे। खैर देखिए अब दूसरा निष्कर्ष लिखा गया है कुछ स्कूटर नहीं उड़ते हैं, कुछ स्कूटर नहीं उड़ते हैं। ये भी क्या हो जाएगा? गलत। कुछ स्कूटर उड़ते हैं, यहां पर बोला गया है कुछ स्कूटर उड़ते हैं, तो फिर यहाँ बोला गया कुछ स्कूटर नहीं उड़ते हैं, तो ये गलत नहीं हो जाएगा, है कि नहीं? तो इस तरह से हम चार पांच क्वेश्चन कर लिए। इतना ही इस वीडियो में हम क्वेश्चन को लेकर आए थे, पिक किए थे, जो हम वेन डायग्राम के मदद से बनाए हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा और ऐसे सवालों को सॉल्व करने के लिए बेसिक कंसेप्ट आपको मिल गया होगा। एक वीडियो और लेके आएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो भी इस टॉपिक पर लेकर आइए, तो मैं गारंटी लेकर आऊंगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।